Snuggled का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Snuggled का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जो स्नगल हो चुका हो या जिसे स्नगल किया जा चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Snuggled कह सकते हैं। इसके अलावा Snuggled जो है वो स्नगल का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि स्नगल की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Snuggled. और स्नगल का अर्थ होता है पास लेटना, सटकर सोना, ठहरना, लिपटना, गले लगाना या आराम से लेटना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि बच्चा अपनी माँ से लिपट गया तो आप कहेंगे the child snuggled up to her mother, the child snuggled up to her mother. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह बिस्तर पर आराम से लेट गई तो आप कहेंगे she snuggled down in the bed, she snuggled down in the bed.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।